जय जिनेन्द्र बंधुओं, अभिनंदन आप सभी का आपके बेहद ही खास कार्यक्रम में, जो आपको तमाम ज्योतिष की और वास्तु की विधाओं से रूबरू कराता है, साथ ही साथ आपके जीवन में हो रही परेशानियों से भी आपको छुटकारा दिलाता है। एक चीज अक्सर हम सोचते हैं कि आखिर क्यों होता है किसी के साथ बुरा। हम अक्सर बात करते हैं कि उस इंसान ने तो कभी किसी का बुरा किया ही नहीं, तो आखिर क्या हुआ, ऐसी परिस्थितियां क्यों आई कि उसके साथ ऐसा हुआ। लेकिन हम भूल जाते हैं, क्या उसने ग्रहों के अनुसार कार्य किया था? शायद नहीं, इसीलिए उसके साथ ऐसा हुआ। हमें हमारे ग्रहों के बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है, इसीलिए ये कार्यक्रम आपका है। आप इसमें संपर्क कर सकते हैं और अपनी ग्रहों के बारे में, अपनी कुंडली के बारे में बहुत विस्तार से जान सकते हैं। चलिए बिना विलंब के मैं कार्यक्रम में फिर से स्वागत करना चाहूंगी हम सबके गुरुजी पंडित अजीत शास्त्री जी का। गुरुजी अभिनंदन है, जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बिल्कुल। आ, आ, सर गुरुजी, हम अक्सर चर्चाएं करते हैं, विभिन्न बातों पे चर्चा करते हैं। इनफैक्ट आप भक्तामर मंत्र के आ, माध्यम से लोगों को किस तरीके से आप आ, जिंदगी देते हैं, आपने ये भी बताया है। बहुत सारी चीजें, बहुत विषयों पे हमने चर्चा की है। एक चीज अक्सर देखी जाती है, हम बात करते हैं विवाह पे, जब हम चर्चा करते हैं तो विवाह के बाद जब किसी की जिंदगी में कोई परेशानी आती है, पारिवारिक कलेश कह लीजिए, दाम्पत्य जीवन में दिक्कत आ रही है, संतान प्राप्ति नहीं हो पा रहा है, हस्बैंड वाइफ में बन नहीं रहा है, तो उस वक्त हमारे दिमाग में ये आता है कि कुंडली तो सही मिलवाई थी, आखिर दिक्कत कहाँ से आ गई है।
हम्म।
तो जानना चाहूंगी कि ऐसे कौन से वैवाहिक योग होते हैं जो हमारे जीवन में परेशानी लाते हैं, स्पेशली दाम्पत्य जीवन में।
देखिए, विवाह का कारक या वैवाहिक जीवन के लिए आपने प्रश्न पूछा, बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा।
हम्म।
चूंकि ऐसे लगातार अनवरत सैकड़ों लोग मुझसे चर्चाएं करते हैं कि गुरुजी पंडित जी ने कुंडली तो सही मिलाई थी, अब गड़बड़ कहाँ हो गई?
हम्म। बिल्कुल।
एक बार कहीं फेरों में मंत्रों में तो गड़बड़ नहीं हो गई, एक बार दोबारा फेरे करवा दीजिए।
हम्म।
बहुत सारी विनोदपूर्ण बातें होती हैं, लेकिन मैं आपसे कहूं, तीन ग्रह का आपके दाम्पत्य जीवन पर बहुत असर पड़ता है। सबसे पहले मंगल, दूसरा गुरु और तीसरा होता है शुक्र।
हम्म। हम्म।
इन तीन ग्रह का हमारे जीवन में बहुत कुछ वैवाहिक जीवन में फर्क पड़ता है।
हम्म।
जैसे उदाहरण के लिए आप ऐसे समझिए, गुरु अस्त होगा, मंगल अस्त होगा, तो ये नियम से मान के चलिए उनके दाम्पत्य जीवन में या फिर तो विवाह देर से होगा, विवाह देर से नहीं होगा तो संतान देर से होगी, संतान देर से अगर नहीं हुई तो सबसे ज्यादा माइनस पॉइंट होगा कि कभी जीवन में सुखमय नहीं होगा। कुंडली मिला रही थी सब कुछ, सब 25 गुण मिल गए, लेकिन ये वाला नहीं मिला था।
हम्म।
तो मैं कहता हूं कुंडली में आजकल लैपटॉप का जमाना है, कंप्यूटर का जमाना है, मोबाइल का जमाना है, ऑनलाइन का जमाना है। <clears throat> लोगों ने फट से डाला, डेट ऑफ बर्थ डाली, बर्थ टाइम डाला, बर्थ प्लेस डाली, दोनों को मैच मेकिंग किया और देख लिए साहब इतने गुण मिल रहे हैं। चक्र को नहीं दिखवाया। एक अच्छे ज्योतिषी के पास जाकर जब जब हम चक्र का परामर्श करवाते हैं तो जन्म चक्र, लग्न चक्र का, नवमांश का जब परामर्श हम करवाते हैं तब पता चलता है कि इनके जीवन में कोई दिक्कत है तो नहीं आएंगी। एक चीज। दूसरी बात यहां पर बहुत महत्वपूर्ण है, शुक्र का होना। शुक्र ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो जीवन में तलाक तक करवाने में देरी नहीं करवाता है और माधुरपना भी लाने में देरी नहीं करवाता है। शुक्र का ऐसो आराम भी दिला सकता है तो नरकीय जीवन भी दिला सकता है। शुक्र आपके जीवन में यश कीर्ति को दिला सकता है तो शुक्र आपके जीवन में अपयश और कलंक भी दिला सकता है। तो ये महत्वपूर्ण है, जैसे समझना, शुक्र की डिग्री का और शुक्र के ग्रह का प्रभाव बहुत पड़ता है। कई बार किसी का शुक्र बहुत स्ट्रांग हो गया, वो कामोत्तेजना, पत्नी का शुक्र बहुत स्ट्रांग है, उसकी कामोत्तेजना तेज होगी, पति का कमजोर था शुक्र, वह उतनी कामोत्तेजक नहीं होगा, तो आपस में क्लेश होगा। उल्टा पति का शुक्र बहुत स्ट्रांग है, पत्नी का शुक्र बहुत कमजोर है, तो पत्नी धार्मिक होगी, इन सब चीजों से गुरु उसका मजबूत था, शुक्र कमजोर था, धार्मिक होगी, पूजा पाठ, मंदिर, महाराज जी, आहार, इन सब चीजों में उसका ध्यान रहेगा और पति का काम उत्तेजनाओं में चीज रहेगा। तो ऐसी स्थिति में भी जब बहुत डिस्टर्बेंस होता, तलाक का कारण भी बनता है। तो मैं कहना ये चाहता हूं कि मात्र आप कुंडली लैपटॉप पर, कंप्यूटर पर, ऑनलाइन मोबाइल पर ना मिलाएं, किसी अच्छे ज्योतिषी पर जाकर चक्र का परामर्श कराएं और स्पेशली फॉर जाकर के बोले साहब गुरु, गुरुजी आप जरा ये बताएं, हमारा गुरु ग्रह को देख लीजिए, मंगल को देख लीजिए, शुक्र को देख लीजिए, बाकी अन्य ग्रहों को देख लीजिए, कहीं ये हमारे जीवन में, दाम्पत्य जीवन में अटैक तो नहीं डालेंगे, कहीं व्यवधान तो नहीं डालेंगे, कहीं परेशानी तो नहीं डालेंगे। अगर इन चीज़ों पर, छोटी-छोटी माइनर चीज़ों पर ध्यान दिया गया तो नियम से मान के चलिए, विश्वास के साथ मान के चलिए, जीवन में कभी ऐसा समय नहीं आएगा।
चक्र क्या है यहाँ पे जो आपने चक्र का जिक्र किया है, वो क्या चीज है?
ये जो, अ, कुंडली के जो बारह भाव होते हैं, जो आपने देखा होगा कैसा स्क्वायर होता है, उसमें क्रॉस होता है और इस प्रकार से बना हुआ जो चक्र होता है उसको लग्न चक्र भी कहा जाता है, लग्न चक्र के साथ साथ उसको जो कहा जाता है जन्म चक्र भी होता है, ये चक्र होता है जो बना होता है
हम्म, हम्म। हम्म। तो ये हस्बैंड वाइफ की कुंडली जब मिलवाते हैं तो उसके अंदर, अ, चेक किया जाता है कि चक्र मिल रहे हैं या नहीं मिल।
जी, उसको चेक करवाया जाता है, नहीं मिल रही है ये चीज का मतलब चक्र में दोनों में कहीं दोष, मेजर दोष तो नहीं आ रहा है, इस चीज को दिखवाना बहुत आवश्यक है।
हम्म। हम्म।
ये चीज अगर मात्र कुंडली मिलाना महत्वपूर्ण नहीं है, अंदर का वो है डिटेल जानना भी बहुत जरूरी है।
हम्म।
आजकल हर व्यक्ति को घर, आज बाजार में बुक आती है, मैं एक बार देख रहा था कि स्टेशन पर बैठा था, वहां पर स्टेशन पर एक बुक मिल रही थी, मात्र तीस रुपए में तीस दिन में ज्योतिषी बने,
<laughs>
मात्र तीस रुपए में तीस दिन में वास्तु शास्त्री बने और कमाए लाखों रुपया या शान शौकत भरी जिंदगी। मैं बोला जो तीस रुपए में ज्योतिषी बन रहा है तो करेगा क्या? तो ध्यान रखिए कि तीस रुपए में ज्योतिषी नहीं बनता है। वहां पर एक और किताब बाजू में बिक रही थी, उस किताब में लिखा था मात्र तीस रुपए में बने करोड़पति। वो तीस रुपए में जो करोड़पति बनने की किताब बेच रहा है वो खुद करोड़पति कब बनेगा? प्रश्न ये खड़ा होता है।
बिल्कुल।
तो ऐसे ही ज्योतिष के लिए बहुत आवश्यक है कि इन सारी चीजों का एक तो आप मोबाइल लैपटॉप से कुंडली देखना बंद कर दें, एक अच्छे ज्योतिषी के पास जाएं, उससे ही करें।
हम्म।
और दाम्पत्य जीवन विवाह से संबंधित मुहूर्त निकलवाना हो, विवाह से संबंधित कुंडली मिलवानी हो, या फिर आपको जाकर के कोई गृह प्रवेश आदि का बड़ा काम करना, कोई बड़ा काम करना है, व्यापार शुरू करना है, गृह प्रवेश करना है, ऐसी स्थिति में ज्योतिषी के पास जाकर चक्र को जरूर परामर्श करवाएं। ये चक्र परामर्श ही उनके जीवन में कई प्रकार के व्यवधानों से वैसे ही बचा लेता है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी और बहुत सटीक जानकारी यहाँ पर दी है। चक्रों का जानना बहुत जरूरी है कि कोई दोष तो नहीं है।
जी।
विभिन्न चीजों पर चर्चा और करेंगे इससे संबंधित, लेकिन फिलहाल लेते हैं आपका मेल। तो सबसे पहला मैं मेल लेना चाहूंगी, आरव गुप्ता जी हैं। अ, ये कहते हैं कानपुर यू उत्तर प्रदेश से हैं। ये कहते हैं कि, अ, मेरा बेटा पाँच साल का है, बहुत एक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा, अ, उछल कूद करता है। कई बार किसी के घर जाते हैं तो वहां पर भी अपनी चीज़ों को कंट्रोल नहीं करता, जिसकी वजह से हमें, हमें एम्बैरेसमेंट झेलना पड़ता है। अ, किसी कुंडली, किसी ज्योतिषाचार्य से इसकी कुंडली दिखाई थी तो वो कह रहे थे इसकी कुंडली में आंग्रक दोष है, योग है। तो ये क्या है और जानना चाहूंगा, प्लीज मुझे थोड़ा सा डिटेल में बता दीजिए।
अंगारक योग, बहुत बढ़िया बात कही।
हम्म। जी।
ये गुप्ता जी, मैं आपको एक बात बता दूं कि बच्चा हाइपर है, हाइपर एक्टिव है, तो उसके लिए उपाय अलग मैं आपको बता देता हूं। अंगारक योग बिल्कुल डिफरेंट विषय है, उस पर मैं अलग चर्चा करता हूं।
जी।
जो बच्चे हाइपर होते हैं, ऐसे बच्चों के लिए सबसे अच्छा उपाय होता है बुधवार के दिन, वेडनेसडे के दिन एक चंद्र मोती, एक चंद्रमा बनवाएं चांदी का, उसके ऊपर मोती लगवाएं बीचों बीच, वो चंद्र मोती उसको धारण कराएं, वह कूल होगा।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
हाइपर जो है वो हाइपर एक्टिव है, उससे निजात मिलेगी। दूसरी बात, ऐसे बच्चों के लिए क्या करना चाहिए, आप सबके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं, नोट कर लीजिए, कागज पेन उठाइए, आज इस बात को लिखिए, बाजार जाइए, आधा किलो एक किलो चांदी का एक छोटा सा टुकड़ा ले लो, एक पाव ले लो, सौ ग्राम ले लो, जितना ले सकते एक छोटा सा बिस्किट ले लो, दो सौ ग्राम ले लो, और उसको जब आप रोटी बनाते हैं, खाना बनाते हैं, भोजन बनाते हैं, चावल बनाते हैं, दाल बनाते हैं, तो गैस का जो बर्नर है जब वो जलाएं तो उस पर उस टुकड़े को रख दें और पूरा काम करने दो, रोटी बनने दो, आपका चावल पकने दो, दाल पकने दो, सब्जियां पकने दो।
हम्म।
वो चांदी का टुकड़ा जब एकदम रेड हो जाए, बिल्कुल लाल हो जाए, तो उसको किसी से पकड़ के एक जग में पानी भर दो और जग में भरे हुए पानी में छना हुआ पानी हो तुरंत का, उसमें वह चांदी का बिल्कुल रेड चांदी के टुकड़े को डाल दें, ढक्कन बंद कर दें।
हम्म।
आवाज आएगी चुन चुन, वो उसको थोड़ी देर तक रखा रहने दो, धीरे धीरे चांदी ठंडी हो जाएगी, पानी में पूरा चांदी का तत्व आ जाएगा। और चांदी का तत्व जब उसमें आ जाएगा तो आप पिए, बच्चे को पिलाएं, पूरे परिवार को पिलाएं, ब्रेन डेवलप होता है, मानसिक विकार जितने होते हैं वह दूर होते हैं, मानसिक बीमारियां दूर होती हैं, शांति आती, सुकून आता है, सुदृढ़ता आती है, और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो बच्चे हाइपर एक्टिव हैं वह दूर होते हैं, उनसे बचाव होता है। अब उपाय हुआ। अब इसके बाद महत्वपूर्ण विषय पर मैं आपसे चर्चा करूंगा, अंगारक योग। अंगारक योग है क्या? मान लीजिए लग्न में राहु और मंगल एक साथ युक्ति बना के बैठ गए तो अंगारक योग बनता है। अंगारक योग लग्न में ही बैठने से नहीं, बारह भावों में कहीं पर भी राहु और मंगल एक साथ बैठा तो वह अंगारक योग बनाता है।
इन दोनों का कॉम्बिनेशन को अंगारक योग कहते हैं। हम्म।
बिल्कुल, इन दोनों के कॉम्बिनेशन को बहुत बढ़िया बात, मंगल और राहु एक साथ जहां पर बैठेंगे वह अंगारक योग बनाएंगे, लेकिन जहां बैठेंगे उसके हिसाब से वह फलादेश कर देते हैं, उसके हिसाब से उनका परिवर्तन आता है।
हम्म।
जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अब बताता हूं, वह लग्न में बैठा है, प्रथम भाव में बैठा है, तो वह उसको अस्वस्थ करेगा, बीमार करेगा, विकृतियां लाएगा, अपाहिज होगा, और भी शारीरिक बीमारियां तक, सुंदर नहीं होगा।
सुंदरता नहीं आएगी उसमें, चेहरे पर चेचक के दाग होंगे और भी बहुत सारी पिंपल्स होंगे, चेहरे पर फोड़ा फुंसी होगा। अगर वही जाकर के द्वितीय धनेश भाव में बैठ जाएंगे, द्वितीय में बैठेंगे तो धन की इतनी त्राहिमाम कि शायद जीवन में उन्होंने कभी देखी हो, बहुत त्राहिमाम जीवन में आ जाएगी। नंबर तीसरे घर में अगर आकर के बैठा है तो पराक्रम इतना कराएंगे, इतनी मेहनत कराएंगे और उसके बावजूद भी फल नहीं होने दे, दे, दिलाने देगा। बहुत मेहनत कराएगा, सुबह से शाम तक मेहनत करेगा और पता पड़ा सौ रुपए दो सौ रुपए कमाना बहुत मुश्किल हो गया। फोर्थ हाउस में बैठेगा तो मां की मृत्यु भी करा देगा, माता का सुख नहीं देगा, मां को बीमार कर देगा, मां के साथ अनबन होगा, मां के साथ भाई तृतीय भाव में भी जो बताया था मैंने कि वो भाई बहन के साथ नहीं बनने देगा, चतुर्थ भाव में माता के साथ नहीं बनने देगा, मामा के साथ नहीं बनने देगा। पंचम भाव में बैठा तो बुद्धिया बुद्धि का स्थान है, तो विद्या या बुद्धि के स्थान पर अगर आकर के बैठेगा तो वह बुद्धि का हरासमेंट कर देगा, विद्या उच्च शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाएगा। जहां मंगल और राहु जब जब भी आपने पंचम में देखे होंगे, जिसकी कुंडली में देखोगे, वह बच्चे आगे चल के बहुत अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। Six seventh eighth ninth tenth बहुत बहुत हो गया तो ट्वेल्थ, इससे आगे पढ़ाई कर ही नहीं पाएंगे। विद्या बुद्धि और बुद्धि हाइपर गुस्सा इतना तेज होगा कि इसकी कोई सीमा नहीं होगी। वही जाकर के अगर षष्ठम भाव में बैठ जाएंगे तो उसके दुश्मन बढ़ाएगा, चारों तरफ शत्रुता बढ़ाएगा, चारों तरफ दुश्मन बढ़ाएंगे। और सप्तमेश में आकर के बैठेगा तो पति पत्नी में नहीं बनने देगा। अष्टम भाव में बैठेगा, मंगल के साथ राहु बैठा, अल्प मृत्यु का योग बनाएगा, अंगारक योग, अल्प मृत्यु हो जाएगी, एक्सीडेंट हो जाएगा, सुसाइड कर लेगा, कोई गोली मार देगा, इस प्रकार का योग बनाएगा। नवम भाव में बैठेगा, उसके भाग्य को बिल्कुल अस्त कर देगा, भाग्य को उदय में नहीं आने देगा। दसम भाव में बैठा बहुत ज्यादा मेहनत करवाएगा। और अगर एकादश भाव में बैठा है तो ये नियम से मान के चलिए कि धन की जो इनकमिंग है वो लगभग स्टॉप सी होने लगेगी। और द्वादश में बैठा है तो पैसा बहुत खर्चा होगा, मृत्यु का कारण बनेगा, आपकी दाहिनी आंख खराब होगी। द्वितीय इसमें बैठा तो राइट आंख को खराब कर देगा, लेफ्ट आंख को खराब कर देगा। तो ये अंगारक योग जो है एक बहुत खतरनाक योग है, कालसर्प योग से भी ज्यादा खतरनाक योग है। तो अंगारक योग अगर बना है उसके मात्र दो उपाय करें आप। अंगारक योग की प्रॉपर जानकार विधिवत विद्वान से पूजन शांति अनुष्ठान तो करवाना ही है, लेकिन उसके अलावा तुरंत के लिए आप कल्याण मंदिर स्तोत्र का पाठ करें। दूसरी बात, वासुपूज्य भगवान की जाप करें।
और साथ ही साथ पार्श्वनाथ भगवान की जाप, चालीसा, पूजन, अभिषेक, शांति धारा, यह नित्य नियम से करें। ऐसा अगर आपने प्रयोग कर लिया तो है अंगारक योग आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ेगा। लेकिन मैंने एक बात पूर्व में कुछ दिन पहले कही थी, वो बात कही थी, अगर लग्न में गुरु मजबूत स्थिति में बैठ गया तो अंगारक योग क्या, कालसर्प योग क्या, पिशाच योग क्या, राक्षस योग क्या, साकनी योग क्या, डाकनी योग क्या, पिशाचनी योग क्या, दुनिया का कोई भी योग हो, सबको ध्वस्त कर देता है। तो प्रार्थना करें भगवान अगर अंगारक योग बन रहा है तो लग्न में गुरु भी उच्च का बैठ जाए।
जी बिल्कुल, यानी कि ये जब योग बनता है तो ऐसी क्या परिस्थितियां होती हैं कि ऐसे योग बनते हैं?
बहुत बढ़िया। ये जन्म के समय, जन्म के समय जब बच्चे का जन्म होता है तो जन्म के समय ये बहुत महत्वपूर्ण बात होती है कि जन्म के समय अगर किसी प्रकार की दिक्कत आ गई, जन्म के समय आई हुई दिक्कत ही, जन्म के समय उस ग्रह नक्षत्र में उसने जन्म लिया तो वो दिक्कत आना है, वो निश्चित तौर पे है।
हम्म। हम्म।
तो नक्षत्र अगर, अ, मूल में पैदा हो गया तो मूल नक्षत्र का दोष होगा, तो वो निश्चित तौर पर जन्म का ही कारण उसका बनता है।
आने, आने वाले टाइम पे हम बस उसे बचा सकते हैं।
जी जी जी।
जी बिल्कुल, बहुत ही बड़ी जानकारी यहाँ पर आप सभी को मिली है यहाँ पर गुरुजी से। आ, क्या टिप देना चाहेंगे आप यहाँ पर, क्योंकि आपने इतनी बड़ी बात कही है, जो आपने बात बताई है बहुत अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन इसके बाद भी मैं चाहती हूँ कि आप प्लीज कोई ऐसा टिप दीजिए कि जो परेशानी आ रही है वो चली जाए बस।
आ, मैं तो मित्रों यही कहना चाहूंगा आप सबसे टिप के रूप में कि सच्चे देव शास्त्र गुरु पर सच्चा श्रद्धान रखिए, पहला बात। दूसरी बात, नित्य नियम अभिषेक पूजन कीजिए। भगवान के दरबार में लगाई गई गुहार भगवान के दरबार में जो जाता है, दुनिया का कोई भी, कोई भी, दुनिया का कोई भी कैसा भी योग बन जाए, वह अपने आप क्षण भर में दूर हो जाता। भगवान के दरबार में जाकर एक बात हमेशा कहा करो कि पुनः दर्शन, पुनः दर्शन, पुनः दर्शन मिले स्वामी, यही है भावना मेरी, यही है प्रार्थना मेरी, पुनः दर्शन, पुनः दर्शन, पुनः दर्शन मिले स्वामी।
जी बिल्कुल, इसी के साथ, इसी गुरु मंत्र के साथ गुरुजी से भी आज्ञा चाहेंगे यहाँ पर, और आप सभी को बताना चाहेंगे कि पर्सनली गुरुजी से संपर्क करना चाहते हैं, परामर्श करना चाहते हैं, अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो भी आप कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आज के लिए बस इसी इतना ही, इसी कामना के साथ स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, जहां रहें बस खुश रहें। आज्ञा चाहेंगे गुरुजी, जय जिनेंद्र।